आज हम लोग फंड खर्चा कर रहे हैं क्योंकि लास्ट फाइव टर्म्स में हम पिछला जो पाँच साल में अध्यक्ष महोदय थे, यही कुछ पार्षद जो दोबारा जीत के आए हैं या यही कूटनीति कहिए, रणनीति कहिए, सारा फंड ठप करा के रख दिया था। आप मुझे बताइए कि ऐसे ऐसे होना है, आपका नॉलेज है, शेयर कीजिए, इम्प्लीमेंट करना मेरा काम है।
चूक
तो वो काउंट मैंने बोला ना, फ़ोटोज़ के थ्रू भी आप देख लीजिए कि कितना वॉकआउट बोलिए, बहिष्कार बोलिए, सदन साढ़े चार बजे तक चला है, बहिष्कार होता तो सदन क्यों चलता। चीज़ें स्मूथ है, देखिए उन्नीस बीस होगा, सदस्य भी जब दस नहीं आए तो पदाधिकारी भी तो कुछ नहीं आए, तो इसको हमको एक्सेप्ट करना होगा ना।
हम्म,
हार्ड एंड स्टॉप नहीं कर सकते कि आपको आना ही है सभी को।
हम्म,
उगता हुआ सूरज को देखते आंखों में थोड़ी सी रोशनी ज़्यादा उन लोगों को लग रही है, इसलिए आँख बंद करना चाह रहे हैं।
नमस्कार, मेरा नाम सानू झा है और आप Live Cities Madhubani से देखना शुरू कर चुके हैं। हमारे साथ अभी मधुबनी की जिला परिषद की अध्यक्षा Bindu Gulab Yadav जी हैं। सबसे पहले Live Cities में स्वागत है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
मैम, कल ये देखा गया कि सभी जिला पार्षद जो हैं वो आपके साथ मीटिंग करते हैं, उसमें प्रशासनिक पदाधिकारी भी मौजूद होते हैं। क्या हुआ कि ओहापोह की स्थिति हो गई। कुछ लोगों का कहना है कि जो वहाँ पे तत्काल उपस्थित थे, अब ये फैक्ट गलत भी हो सकता है, इसीलिए मैं आपके पास आया हूँ कि वहाँ पे तैंतीस वार्ड जिला पार्षदों में, तैंतालीस जिला पार्षदों में से पैंतीस जिला पार्षद जो हैं वो वर्कआउट कर जाते हैं। कहा जाता है कि या तो अधिकारी यहाँ मौजूद नहीं होते हैं या फिर कोऑर्डिनेशन का अभाव होता है आपके और आपके वो तमाम पार्षदों के बीच। हम्म, अच्छा।
46 लोग उपस्थित थे, 10 लोग एबसेंट थे। एक्स वाई जेड रीज़न हो सकता है, मानसून सीज़न है। गवर्नमेंट ऑफिसर्स में से, डिपार्टमेंट में से आप देखिएगा 28 लोग प्रेजेंट थे। बिजली विभाग उपस्थित नहीं था किसी कारणवश, उसके लिए भी हम लोग बोले हैं कि शोकॉज करेंगे।
हम्म। हम्म।
डीडीसी साहब टाइम से थे, हम थे, उपाध्यक्ष महोदय थे, जिला अभियंता थे, डीपीआरओ साहब थे।
हम्म।
सदन जैसे शुरू होना है होगा, अपोजिशन है तो बोलेगा ही, नहीं बोलेगा तो हाँ, हमको भी शौक लगता है।
हम्म। मतलब इसमें भी अपोजिशन होता है।
आप अगर रिपोर्ट देखिएगा जिला परिषद का, समानुपाती रूप से योजना जारी है, ससमय से सबको योजना मिल रहा है, पेमेंट हो रहा है, प्रगति हो रही है, लेकिन कुछ लोगों को शायद डर्टी पॉलिटिक्स करना होता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो बोलते हैं ना Facebook पे नेता बनना, आते हैं अपना वीडियो रिकॉर्डिंग ऑन करते हैं, फिर बोलेंगे, उसको हाईलाइट करेंगे, कर रहे हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
अच्छा। हम्म।
आप जो कहना है जब कोऑर्डिनेशन नहीं है, अगर कोऑर्डिनेशन नहीं है तो इतने हेल्दी वे में फ़ंड कैसे यूटिलाइज हो रहा है।
हम्म। हम्म।
आज हम लोग फंड खर्चा कर रहे हैं क्योंकि लास्ट फाइव टर्म्स में हम पिछला जो पाँच साल में अध्यक्ष महोदय थे, यही कुछ पार्षद जो दोबारा जीत के आए हैं या यही कूटनीति कहिए, रणनीति कहिए, सारा फंड ठप करा के रख दिया था, पैसा यूटिलाइज नहीं हो पाया था।
तो ऐसा ऐसी बात थी कि वहाँ पे आपने सद यहाँ उपस्थित होती हैं तो सबसे बड़ी तो मुखबिर आप हैं, आप ही तमाम चीज़ों को हेड करती हैं, आप ही लीड करती हैं। तो ऐसी बात सही है कि वहाँ पे वो स्थिति पनपी थी, जो लोग वॉकआउट किए हैं, वो स्थिति से आप लोग वो लोग कह रहे हैं कि हम नाराज़ हैं, मैम में ऑकवर्डनेस है, वो चीज़ों को नहीं समझ पाती हैं।
चीज़ें अगर हम नहीं समझ पा रहे हैं, सर्वे करा लीजिए।
हाँ।
इतने बार जो अध्यक्ष बने हैं ज़िला में, कौन इतना एक्टिवली सदन में, ऑफिस में उपस्थित होता है?
हम्म।
क्वार्टरली बैठक में पार्षद महोदय जैसे आते हैं, हम भी आ जाएंगे।
हम्म।
नियम कानून उनका मेरा सेम है ना कि हर क्वार्टरली मीटिंग में हमने उपस्थित रहना है, लेकिन हम हर डे ऑफिस में मंडे टू सैटरडे होते हैं, मॉर्निंग से इवनिंग।
हम्म। जी।
हम बाकियों की तरह तो नहीं है कि जिनके हस्बैंड या फिर फादर चलाते हैं।
हम्म।
लेने के लिए मैं बहुत सिंपल पर्सन हूँ, मुझे डेढ़ ही साल हुआ है पॉलिटिक्स में आके, मुझे भूख है नॉलेज की।
हम्म।
आप मुझे बताइए कि ऐसे ऐसे होना है, आपका नॉलेज है, शेयर कीजिए, इम्प्लीमेंट करना मेरा काम है।
चूक कहाँ हुई?
चूक कहीं नहीं हुई है। सदन स्टार्ट हुआ, बातचीत शुरू हुई, डिबेट शुरू हुआ, उसके बाद अटेंडेंस भी अच्छे से सबका लगा है।
हम्म। हम्म।
क्या मूड हुआ, नहीं मूड हुआ, कुछ लोग चलना शुरू किए और वीडियोस वीडियोस क्लियरली देखिए, सब लोग जाना शुरू नहीं किया है।
कितने लोग थे उसमें?
वीडियोस क्लियरली मीडिया पे दिख रहा है, लोगों को बुला बुला के उठो उठो, चलो चलो, प्रोवोक करके उसको मिसगाइड करके। देखिए ऑब्वियसली आप मेरे घर में आप ये आए हैं, आप चाय पिलाऊंगी, नाश्ता कराऊंगी और जाते टाइम अगर बोलूँगी जाइए तो ऑब्वियसली आप चले ही जाइएगा। तो सदन के कुछ ऐसे गणमान्य व्यक्तिगण हैं, अगर आपको बोलेंगे चलिए चलिए, आप कैसे नहीं जाइएगा? रोज़ आप उसके साथ उठते बैठते हैं, खाते हैं, तो ऑब्वियसली थोड़ा सा मान सम्मान पे हो जाता है, अरे जाने के लिए बोल रहा है तो जाना ही पड़ेगा।
हम्म, हम्म। हम्म।
चाह के जा नहीं पा रहे थे लोग और फिर भी ज़बरदस्ती ले गए। तो मुझे लगता है जो थर्टी का काउंट आप कह रहे हैं ना, वीडियोज़ में दिख रहा है थर्टी का काउंट, जो फोटोज़ भी वायरल हो रही है, काउंट कर लीजिए। अगर थर्टी दिख जाता है तो जो आप लोग फिर काउंट करें।
कितने लोग थे? मतलब वॉकआउट तो हुआ, ये तो आप मानती हैं।
वॉकआउट, देखिए वॉकआउट करना होता है तो आप सदन में आके अटेंडेंस लगा के, देखिए बहिष्कार ये लोग बोल रहे हैं, जो वर्ड मुझे बहिष्कार का मीनिंग नहीं समझ में अभी तक आ रहा है।
हाँ।
अट्ठाईस पदाधिकारी उपस्थित थे, किसी कारणवश कुछ नहीं थे।
हाँ। हाँ।
पार्षद फोर्टी सिक्स थे, किसी कारणवश दस नहीं थे।
नहीं।
तो अगर दस पार्षद नहीं आया है तो पदाधिकारी वॉकआउट कर गया कि दस पार्षद नहीं आया, हम लोग का भी टाइम है, उन लोग का भी टाइम का अगर वैल्यू है तो मेरा भी ऐसे ही हो जाता है ना, एक टाइम पे तीन तीन वीसीज होती हैं।
नहीं। हम्म। अच्छा।
बीइंग एन एजुकेटेड पर्सन मुझे मालूम है टेक्निकलिटी कहाँ फंसेगी, किसी का भी प्रेजेंट होना, अटेंडेंस लगाना वहाँ।
हम्म।
ए सी एम ओ साहब बारह बजे आए, मैंने उनको कहा था ग्यारह बजे उनकी मीटिंग थी डी एम साहब के पास।
हम्म।
ट्रांसफ़र पोस्टिंग हुआ है, सी एस का डी ओ अभी चार्ज दे चुके हैं डी पी ओ को, तो न्यू ट्रांसफ़र पोस्टिंग में भी कुछ हेड जो है डिपार्टमेंट के वो उपस्थित नहीं हो पाए, उनके डी पी ओज उपस्थित थे।
हम्म।
Everything was well enough good, मतलब वहाँ पे चीज़ें स्मूथ चल रही थी, कुछ लोगों को जाना था और ज़बरदस्ती कुछ लोगों को लेके जाना था। तो वो काउंट मैंने बोला ना, फोटोज़ के थ्रू भी आप देख लीजिए कि कितना वॉकआउट बोलिए, बहिष्कार बोलिए, सदन साढ़े चार बजे तक चला है, बहिष्कार होता तो सदन क्यों चलता?
हम्म। जितने वहाँ पे पार्षद मौजूद थे, वो जो इ- इसे तीन महीना पे ये शायद होती है ना आप लोगों की बैठक, इससे पहले जो उन्होंने आपको प्रस्ताव दिया था, क्या उस उन प्रस्तावों को आपने संपादित नहीं किया था?
नहीं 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 नहीं, प्रस्ताव जो उन लोगों ने दिया था, डिबेट तो उसी पे हुआ।
ये भी उनका कहना है। हाँ।
और देखिए अनुपालन डिपार्टमेंट वाइज आता है।
हम्म।
आप बैठिए, डिबेट कीजिए, अनुपालन आया नहीं आया, आप अनुपालन से संतुष्ट है क्या नहीं। बहुत सारे क्वेश्चंस तो सब्जेक्ट पे रिलेटेड भी नहीं होते हैं, जेनरिक होते हैं। एग्जाम्पल आप बोलिएगा एक्स वाई जेड पंचायत में नल जल नहीं चल रहा है, अब पूरे पंचायत में पंद्रह वार्ड है, आप कहाँ जांच करवाइएगा?
हम्म। हम्म।
आप स्पेसिफिक एक वार्ड बताइएगा तब ना कोई जांच भी करेगा।
हम्म, हम्म।
तो सब्जेक्ट पे स्पेसिफिक आप स्टिक रहिएगा। ऑलरेडी Madhubani में
क्या लगता है ये ये जो ये जो हुआ है कल, इतनी बड़ी जो घटना हुई है, Madhubani के लिए ब्रेकिंग न्यूज़ है, लेकिन आपको लगता है कि ये आप पे भी मतलब एक तरह से कहा जाए कि डिप्लोमेसी है, राजनीति में आपको फंसाया जाता है, ये आप कहना चाहती हैं कि उन लोगों का अपना एक गुट चलता है?
नहीं नहीं नहीं, उन लोग को नेता बनना है आके प्लेटफॉर्म पे, इसलिए हल्ला गुल्ला कर रहे हैं, और कोई बात नहीं है। प्रैक्टिकली हम लोग काम कर रहे हैं, मुद्दा कुछ नहीं है, पेपर पे मुद्दा कुछ नहीं है।
मुद्दा कुछ नहीं है। हाँ।
मैंने कहा ना, प्रूफ कीजिए समस्या कहाँ है।
अच्छा। हाँ।
अनुपालन अगर नहीं आ रहा है, पदाधिकारी नहीं आ रहा है, बैठिए, डीडीसी सब बैठे हैं यहाँ पे।
हम्म।
कल बैठक साढ़े चीज़ें स्मूथ है। देखिए उन्नीस बीस होगा, सदस्य भी जब दस नहीं आए तो पदाधिकारी भी तो कुछ नहीं आए, तो इसको हमको एक्सेप्ट करना होगा ना।
हम्म।
हार्ड एंड स्टॉप नहीं कर सकते कि आपको आना ही है सभी को।
हम्म। जो आपके पक्ष वाले हैं उनका कहना है कि जहाँ पे कोई भी चीज़ का निर्माण होता है आपके थ्रू, या फिर अगर कहीं सड़क भी बनता है तो उसके शिलान्यास में आपका भी नाम होना चाहिए। अभी तक आपने अपने अपना नाम का कहीं बोर्ड देखा है?
हाँ हाँ।
हाँ।
देखिए, समानुपाती रूप से सभी को योजनाएं दी जा रही हैं। इन रिटर्न सम्मान के रूप में सभी लोग अध्यक्ष का नाम बोर्ड पे दे रहे हैं, विरोधियों को छोड़ के वो लोग नहीं दे रहे हैं, लेकिन मैंने योजना उनको भी समानुपाती रूप से ही दी है।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो वहाँ पे आपका नाम नहीं आता है?
नहीं, वो उनके लिए शायद मैं एक अध्यक्ष एग्जिस्ट ही नहीं करती हूँ।
नहीं आता है।
मैं यहाँ पे बैठी हूँ सिर्फ उनके लिए पेमेंट करे डोंगल से, उनकी योजनाओं को स्वीकृति दूँ, अनुशंसा को आगे बढ़ाऊँ।
अच्छा।
उनको लगता है मैं यहाँ ऑफिस वर्क के लिए उनके लिए बैठी हूँ, मैं एक एम्प्लॉय हूँ, मैं अध्यक्ष नहीं हूँ। राजनीति मैंने कहा मैंने बहुत सेक्रीफाइस करके आई हूँ। ऐसा नहीं है कि फादर ने मुझे लॉन्च किया और मैं आ गई और जनता ने एक्सेप्ट कर लिया। मैंने उसको प्रूव किया है।
हम्म।
डेढ़ साल हो गया है, चार सौ पंचायत है, एक भी पंचायत नहीं होगा जहाँ पे मैं खुद नहीं गई हूँ। पालन कैसे आएंगे तो वहाँ जाके रिक्वेस्ट करके दिया।
तो इससे मैम ये भी लगता है ना कि आपसे ना खुश हैं, कुछ तो होगी।
आप हंड्रेड परसेंट किसी को खुश नहीं रख सकते हैं, जबकि मैंने हंड्रेड परसेंट मेरा बेस्ट दिया।
खुश नहीं कर सकते, हाँ।
मैंने बोला ना, पेपर पे आप मुझे एक पार्षद दिखा दीजिए जिसको योजनाएं कम मिली हो।
अच्छा। इसके पीछे कोई राजनीतिक बदबू?
उगता हुआ सूरज को देखते आंखों में थोड़ी सी रोशनी ज़्यादा उन लोगों को लग रही है, इसलिए आंख बंद करना चाह रहे हैं।
हम्म।
यही एक रीज़न मुझे लग रहा है।
ये ऐसा भी हो सकता है कि आपके पिताजी और आपकी माँ खुद एक पॉलिटिशियन है और एक्टिव पॉलिटिशियन है, तो इसमें किसी पॉलिटिकल पार्टी का हस्तक्षेप ऐसा आपको लगता है कहीं?
नहीं नहीं, हम लोग इंडिपेंडेंट पर्सन हैं, इसलिए हम लोग ऐसा बोल दें कि कोई पॉलिटिकल पार्टी हम लोगों को प्रेशर कर रही है, नहीं।
हाँ।
हम लोग ग्राउंड लेवल ग्रास रूट के नेता है।
हम्म।
शॉर्ट एंड स्वीट में हम इतना ही कहना चाहेंगे, कुछ लोग राजनीति में ज़्यादा ही डर्टी पॉलिटिक्स करना चाह रहे हैं, जो प्लेटफॉर्म पे सामने आके डर्टी पॉलिटिक्स कर रहे हैं। बिंदु गुलाब का ये कभी ना था, ना कभी डेढ़ साल में मैंने किया है गंदा पॉलिटिक्स, ना मैं कभी फ्यूचर में करूँगी।
बस एक प्रश्न के बाद हमारे साथ Madhubani की जो जिला परिषद की अध्यक्षा हैं Bindu Gulab Yadav जी हैं, इन्होंने तमाम बातों का अपना स्पष्टीकरण दिया है। कल ये मीटिंग में मौजूद थी और कुछ लोग वॉकआउट कर जाते हैं और कहते हैं कि इनमें बहुत ज़्यादा जो है वो दम्भ आ गया है। उन तमाम चीज़ों पर जो भी मैंने सवाल पूछा है और काफ़ी वो न्यूट्रली सवाल था और विभिन्न जगहों पर इनके बारे में विभिन्न तरह की बातें उड़ रही थी। अफवाह आप कह सकते हैं या फिर इन्होंने कहा कि वो विपक्ष का चाल हो सकता है। इन्होंने तमाम बातों को लेकर सिलसिलेवार ढंग से तमाम चीज़ों को स्पष्ट किया है। ऐसे ही देखते रहे Live Cities को। तत्काल के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।